जैसा कि आप सबको पता है, मैं आपको मीन करवा चुका हूं, मीडियन करवा चुका हूं, पार्टीशन वैल्यूज करवा चुका हूं। आज मैं आपको Mode के बारे में बताऊंगा कि Mode क्या होता है। देखिए, क्लास नाइन्थ के अंदर स्टैटिस्टिक्स के अंदर सभी बच्चों ने मीन मीडियन Mode पढ़ा है। क्लास टेंथ के अंदर भी मीन मीडियन Mode पढ़ा है और क्लास इलेवेंथ के अंदर जिन बच्चों के पास कॉमर्स थी उन्होंने स्टैटिस्टिक्स के अंदर भी मीन मीडियन Mode पढ़ा है। प्लस जिन बच्चों ने ग्रेजुएशन करी है, मतलब बी कॉम करी है, बी बी ए करी है, एम बी ए करी है या एम कॉम करी है, उन बच्चों ने भी क्या है मीन मीडियन Mode के बारे में पढ़ा हुआ है। देखिए, मीन मीडियन Mode इन तीनों में सबसे आसान अगर कोई है तो वो है Mode. देखिए Mode क्या होता है। Mode एक ऐसी वैल्यू होती है जो किसी भी ऑब्जर्वेशन के अंदर सबसे ज्यादा बार आई होती है, या आप ये भी बोल सकते हैं जिस ऑब्जर्वेशन के अंदर सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी होती है वही क्या है हमारी Mode होती है। ठीक है, इसके अंदर भी क्या है तीनों सीरीज है, individual series है, डिस्क्रीट सीरीज है और कंटिन्यूअस सीरीज है। बहुत ही आसान है, चलिए स्टार्ट करते हैं। Measure of central tendency, positional average, mode. Mode is that value of observation which occur the greatest number of times और विद the greatest frequency. यही मैंने आपको बताया। इसके अंदर तीन सीरीज है, individual series से स्टार्ट कर रहे हैं। A individual series. In individual series the mode can be located in two ways. देखिए Mode के जो individual series के Question होते हैं ना, उसको सोल्व करने के दो मेथड है। मैं आपको दोनों मेथड के बारे में बता देता हूं, बाकी आपकी मर्जी है, आपको जो सा अच्छा लगे उससे कर लेना। इसके अंदर फर्स्ट है डाटा एरे। देख लेते हैं ये डाटा एरे क्या होता है। The data are first arrayed, the value of that item which occurred most frequently is the mode of the distribution. देखिए सिंपल भाषा में बता देता हूं, जो सी वैल्यू सबसे ज्यादा बार आएगी वही Mode होगी। ठीक है, ये बिल्कुल देसी भाषा में बता दिया। अब Question के जरिए भी बता देता हूं। Question है find out the mode of the following marks obtained by 15 student in a class. हमें क्या है 15 बच्चों के मार्क्स दे दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है Mode बताओ। तो मार्क्स हमने देख लिए 4 6 5 7 9 8 10 4 7 6 5 8 7 7 9। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमें ये डाटा दिया गया है, जो ऑब्जर्वेशन दी गई है, इसको हम क्या करेंगे असेंडिंग ऑर्डर में लगा लेंगे, मतलब सीक्वेंस में लगा लेंगे, एक सीक्वेंस के अंदर लगा लेंगे। मैंने वही करा।
मैंने सीक्वेंस में लगा लिया चार चार पाँच पाँच छः छः सात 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 आठ आठ नौ नौ दस। फिर हम ये देखेंगे सबसे ज़्यादा बार क्या आया हुआ है। हमने अपनी आंखें खोली ढंग से और हमने देखा सबसे ज़्यादा बार तो सात आया हुआ है, और सात भी कितनी बार आया हुआ है, चार बार। तो ये क्या हो जाएगी, हमारी मॉडल वैल्यू हो जाएगी। ठीक है, हमारा MODE क्या निकल के आ गया, सेवन। आप कहेंगे सर ये तो बहुत आसान है। जी हाँ, ये बिल्कुल आसान है, आपको कुछ नहीं करना, जो आपको ऑब्जर्वेशन दी जाएगी उसको सीक्वेंस में लगाना और ये देखना कौन सी वैल्यू सबसे ज्यादा बार आई हुई है। जौन सी वैल्यू सबसे ज्यादा बार आई हुई होगी वही आपकी MODE होगी। इसी क्वेश्चन को आप क्या है दूसरे मेथड से भी कर सकते हैं। उस मेथड को हम बोलते हैं डिस्क्रीट सीरीज। मतलब हम क्या करेंगे, हमें जोन सा डाटा दिया जाएगा ना उसको हम डिस्क्रीट सीरीज में कन्वर्ट कर लेंगे। और डिस्क्रीट सीरीज के अंदर क्या होता है जी, फ्रीक्वेंसी आती है। जोन सी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा होगी वही हमारी MODE हो जाएगी। देख लेते हैं कैसे करते हैं ऐसे question. Discrete series, the data are converted into discrete series to identify quickly the most frequently repeated value. ठीक है, आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। Find out the mode of the following marks obtained by fifteen student in a class. Marks दे दिए। अब मैंने क्या करा, जो हमें ये मार्क्स दिए गए थे ना जी, इसको मैंने क्या करा, सीक्वेंस में लिख लिया। ठीक है, मार्क्स लिख लिया चार पाँच छः सात आठ नौ दस। अब मैंने यहाँ पर टैली बार बना लिया। टैली बार का मतलब पता है जी आपको क्या होता है, मतलब हम ये देखेंगे कौन सा नंबर कितनी बार आया हुआ है, उतने ही डंडे खींच देंगे। जैसे मैंने मार्क्स फोर लिखे हुए हैं तो हम ये देखेंगे ये जो हमें ऑब्जर्वेशन दी गई है उसके अंदर कितनी बार चार आया है। हमने देखा दो बार आया है तो हम दो डंडे खींच देंगे। ऐसे ही क्या है, मैंने पांच को देखा, पांच कितनी बार आया है जो हमें ऑब्जर्वेशन दी गई है उसमें दो, तो मैंने दो डंडे खींच दिए। छह कितनी बार आया है, दो, तो मैंने दो डंडे खींच दिए। सात कितनी बार आया है, चार बार, तो मैंने चार डंडे खींच दिए। आठ कितनी बार आया है, दो बार, तो दो डंडे खींच दिए। नौ कितनी बार आया है, दो बार, तो दो डंडे खींच दिए। दस कितनी बार आया है, एक बार, तो एक डंडा खींच दिया। जो ये हमारा निकल के आया है ना बार, इसको हमने फ्रीक्वेंसी की फॉर्म में लिख लिया। आप देख सकते हैं फ्रीक्वेंसी दो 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 चार दो दो एक। तो मैंने आंखें खोल के देखा कि इसके अंदर सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है, तो हमने देखा जो मार्क्स सात है उसकी फ्रीक्वेंसी चार है। तो जो ये चार है ये हमारी बन जाएगी मॉडल फ्रीक्वेंसी और हमारा MODE बन जाएगा सेवन। मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा ये क्वेश्चन कैसे करने हैं। देखिए अभी अभी मैंने आपको MODE के बारे में बताया और मैंने आपको बताया जिस ऑब्जर्वेशन की सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी वही ऑब्जर्वेशन हमारी Mode होगी, यही बताए ना। अब मन में सवाल ये आता है भाई ये भी तो हो सकता है दो या दो से ज्यादा ऑब्जर्वेशन की फ्रीक्वेंसी सेम हो, तो उस केस में क्या होगा। देखिए अगर बाई चांस ऐसा हो जाए दो या दो से ज्यादा ऑब्जर्वेशन की फ्रीक्वेंसी सेम हो जाए तो उसके अंदर क्या है, Mode भी दो से ज्यादा ही निकल के आएँगे फिर, ठीक है। इसको हम बोलते हैं, ऐसी डिस्ट्रीब्यूशन को हम बोलते हैं मल्टी मॉडल, ठीक है। अगर सपोज करिए आपको कोई डिस्ट्रीब्यूशन दी गई, मतलब मान लो आपको कोई ऑब्जर्वेशन दी गई और आपने देखा उस ऑब्जर्वेशन के अंदर क्या है, दो फ्रीक्वेंसी सेम है, मतलब दो फ्रीक्वेंसी बिल्कुल सेम है, तो क्या करेंगे, तो उस केस के अंदर क्या है, हमारे दो Mode निकल के आएँगे, इसको बाई मॉडल बोलते हैं। अब आपके मन में सवाल ये आएगा अगर मान लो तीन वैल्यू सेम आ जाए तो क्या करेंगे, तो ऐसे केस के अंदर क्या होगा, मान लो तीन फ्रीक्वेंसी सेम आ जाए तो क्या होगा, तो क्या होगा जी, हमारे तीन Mode निकल के आएँगे, इसको बोलते हैं ट्राई मॉडल। अब मन में एक और सवाल आता है कि मान लो सर सारी फ्रीक्वेंसी सेम आ जाए फिर क्या Mode होगा, तो जी ऐसे केस में कोई Mode ही नहीं निकल के आएगा, ठीक है। आपको एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाऊँगा तो ज्यादा अच्छे से समझ आएगा, लेकिन फिर भी एक बार इसके अंदर लिखा हुआ है तो मैं रीड कर देता हूं। देखिए वीडियो एंड तक देखना, काफी अच्छे अच्छे एग्जाम्पल दिए मैंने इसके अंदर। जैसे कि फर्स्ट पॉइंट है, mode is defined as the mostly frequently occurring value, जो सबसे ज्यादा बार वैल्यू आती है उसी को Mode बोलते हैं, यही लिखा है इसके अंदर। सेकंड पॉइंट है, if each observation occur the same number of times then there is no mode in that distribution. इन्होंने कहा है अगर मान लो जो हमें ऑब्जर्वेशन दी गई है सबकी फ्रीक्वेंसी एक जैसी हो जाए तो क्या होगा, तो उस केस में क्या है, हमारा कोई भी Mode नहीं निकलेगा। इसके अंदर थर्ड पॉइंट है, if two और more observation occur the same number of times then there is more than one mode and the distribution is multi modal. इसने कहा अगर मान लो बाई चांस ऐसा आ जाए कि या दो या दो से ज्यादा फ्रीक्वेंसी हमारी सेम आ जाए तो उस केस में हमारा Mode क्या होगा, हमारे Mode भी दो या तीन से ज्यादा ही बार निकल के आएँगे। इसी डिस्ट्रीब्यूशन को बोलते हैं मल्टी मॉडल। आप फोर्थ पॉइंट के अंदर देखिए रेड स्केच पेन से लिखा है, अगर मान लो दो फ्रीक्वेंसी सेम आ जाए उस केस के अंदर क्या होगा, तो हमारे दो Mode निकल के आएँगे, ऐसी सीरीज को ही हम बोलते हैं बाई मॉडल, ठीक है जी। अगर लास्ट पॉइंट देखिए, अगर बाई चांस मान लो हमारी तीन फ्रीक्वेंसी सेम आ जाए तो क्या होगा, तो हमारे तीन Mode, तीन Mode निकल के आएँगे, ऐसी सीरीज को ही बोलते हैं ट्राई मॉडल। उम्मीद है आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूं। अब एग्जाम्पल देता हूं आपको, ज्यादा अच्छे से समझ आएगा।
अब देख लेते हैं question. Find mode of the following set of marks. Marks दिए गए हैं एक दो चार तीन एक एक चार तीन दो चार एक दो तीन दो तीन चार। हमने क्या करा, जो ये हमें मार्क्स दिए गए हैं इनको मैंने सीक्वेंस में लिख लिया। तो लिखा मैंने वन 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 दो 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 तीन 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 चार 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 चार। मैंने देखा यार ये तो सारे ही नंबर चार चार बार है, मतलब एक भी चार बार है, दो भी चार बार है, तीन भी चार बार है और चार भी चार बार है। अब हमारा MODE क्या होगा? तो बहुत सारे बच्चे तो कंफ्यूज हो जाएंगे, अपना मत्था पकड़ लेंगे ये क्या आ गया और सर ने बताया भी नहीं कैसे करना है। तो ऐसे केस के अंदर क्या होता है जी, हमारा कोई MODE ही नहीं निकल के आता। ठीक है, मैंने यहां पर लिखा भी है we note that each observation occur the same number of times then there is no mode in that distribution. आपको कंफ्यूज नहीं होना जी पेपर में बिल्कुल भी। हम क्या है डिस्क्रीट सीरीज के थ्रू भी कर सकते हैं, मतलब जो हमें डाटा दिया, दिया गया है उसको हम डिस्क्रीट सीरीज में कन्वर्ट कर लेते हैं। मार्क्स दिए गए हैं वन टू थ्री फोर, मैंने टैली बार बना लिया। वन एक कितनी बार है, चार बार, तो चार डंडे खींच लिए। दो कितनी बार है, चार बार, तो चार डंडे खींच लिए। तीन कितनी बार है, चार बार, तो चार डंडे खींच लिए। चार कितनी बार है, चार बार, तो चार डंडे खींच लिए। फ्रीक्वेंसी हमारी सबकी सेम आ गई, चार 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 चार। अब हम कंफ्यूज क्या करें, तो कंफ्यूज नहीं होना जी, कभी भी फ्रीक्वेंसी बाई चांस सेम हो जाए तो उस केस में हमारा MODE नहीं निकलता है। ठीक है, आपके मन में हो सकता है एक डाउट आ रहा हो कि सर आप एक क्वेश्चन को दो मेथड से क्यों करवा रहे हैं। एक तो आप सिंपल तरीके से करा रहे हैं, सीक्वेंस में लिख रहे हैं और देख रहे हैं कौन सा, कौन सी ऑब्जर्वेशन सबसे ज्यादा बार आ रही है उसी को MODE बता रहे हैं, और दूसरा आप डिस्क्रीट सीरीज से कर रहे हैं। देखिए मैं दोनों तरीके से इसलिए बता रहा हूं ताकि आपके मन में कोई कंफ्यूजन ना रहे, प्लस आपको जोन सा मेथड अच्छा लगे आप उससे कर सकते हैं। लेकिन देखिए मुझे तो मेथड नंबर फर्स्ट अच्छा लगता है, मेरे को ये टैली बार वाला अच्छा नहीं लगता। क्यों? एक तो फर्स्ट वाले मेथड में टाइम कम कंज्यूम होता है, प्लस हमें आसानी से पता चल जाता है। ठीक है, पढ़ लेते हैं question. Find the mode of the following set of marks. Marks दिए गए हैं पाँच दो चार एक चार तीन दो एक पाँच एक दो दो तीन चार छः चार दो तीन चार पाँच। हमें क्या है, अब इसको सीक्वेंस में लगाना है। मैंने लगा लिया एक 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 दो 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 तीन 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 चार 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 पाँच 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 और लास्ट में छः। मेरी माँ भी बोल रही है क्या कर रहा है तू, तो ठीक है जी। तो हम देख लेते हैं दो कितनी बार है, पांच बार है, चार कितनी बार है, पांच बार है। तो हमने देखा ये तो गड़बड़ हो गई, दो नंबर, दो ऑब्जर्वेशन जो है वो पांच पांच बार आ गई, अब क्या करें? तो घबराना नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, दो ऑब्जर्वेशन पांच पांच बार आ गई तो ये दोनों ही ऑब्जर्वेशन क्या है, हमारी Mode बन जाएगी। The marks 2 and 4 have the highest frequency, so modes are 2 and 4। ठीक है जी, इसी क्वेश्चन को मैं आपको डिस्क्रीट सीरीज से करके दिखाता हूं। हमने क्या करा, मार्क्स लिख लिए 1 2 3 4 5 6। अब मैंने टैली बार बना लिया। 1 कितनी बार है जी, 3 बार, तो 3 डंडे खींच लिए और फ्रीक्वेंसी 3 लिख दी। 2 कितनी बार है जी, 5 बार। अब देखिए ये टैली बार मैंने कैसे लिखा है, और आप भी ध्यान रखना, शायद आपको टैली बार तो बनाने आते ही होंगे। देखिए जब ये 4 डंडे पूरे हो जाते हैं तो हम पांचवा डंडा क्या है, डायगोनल डालते हैं, मतलब टेढ़ा डालते हैं। ठीक है, अगर मान लो छठा आ जाता तो क्या करते, अलग से डंडा खींच दे फिर। ठीक है जी, तो 2 कितनी बार है, 5 बार, तो हमने फ्रीक्वेंसी 5 लिख ली। 3 कितनी बार है, 3 बार, तो हमने 3 डंडे खींच लिए, फ्रीक्वेंसी 3 लिख ली। 4 कितनी बार है, 5 बार, तो हमने 4 डंडे खींच लिए और एक टेढ़ा डंडा मार दिया, तो फ्रीक्वेंसी क्या है, 5। 5 कितनी बार है, 3 बार, फ्रीक्वेंसी 3 लिख दी। 6 कितनी बार है, 1 बार, तो एक डंडा खींच दिया और फ्रीक्वेंसी में 1 लिख दिया। टोटल करा तो आ गया 20। अब हमने फ्रीक्वेंसी के अंदर देखा, हमने देखा ये तो दो फ्रीक्वेंसी सेम हो गई, 5 और 5। अब क्या करें, तो करना कुछ नहीं है, हमारे Mode भी 2 हो जाएंगे। ठीक है जी, 2 और 4 क्या है, हमारे Mode बन जाएंगे। आपको कभी कोई डाउट हो ना जी, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दे करो, मैं आपका डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा। कमेंट करते टाइम बिल्कुल भी ना डरे, बिना डर के बिना हिचक के क्वेश्चन पूछिए, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Find the mode of the following set of marks. देख लेते हैं, 10 15 13 10 11 15 13 10 15 13 12 14 12 14 11। सॉल्यूशन देख लेते हैं। मैंने क्या करा, इनको एक सीक्वेंस में लगा लिया। तो पहले था 10 10 10 10, ठीक है। देखिए यहां पर मैं 11 लिखना भूल गया, दिमाग से निकल गई, तो मैंने 11 क्या है आप लास्ट में लिखा है, आप लाइन के लास्ट में देखिए 11 दो बार था तो मैंने लिख दिया। 12 कितनी बार है, 2 बार, तो मैंने लिख दिया 12 12। फिर मैंने लिख लिया 13 13 13, फिर मैंने लिखा 14 14, फिर मैंने लिखा 15 15 15। अब मैंने गौर से देखा, मैंने देखा 10 कितनी बार है, 3 बार, 13 कितनी बार है, 3 बार, 15 कितनी बार है, 3 बार। हमने देखा भाई ये तो गड़बड़ होगी, तीन तीन वैल्यू एक जैसी रिपीट हो रही है, मतलब 10 भी 3 बार, 13 भी 3 बार, 15 भी 3 बार। अब हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी क्या है इसमें, ये तो पता ही नहीं चल रहा, हमारी तो 3 फ्रीक्वेंसी सेम आ गई। अब क्या करें, तो करना कुछ नहीं है जी, अब हमारे Mode भी क्या आएंगे, 3 आएंगे, तो हमारे Mode क्या बन जाएंगे, 10 13 एंड 15। ठीक है, the marks 10 13 15 have the highest frequency, so Modes are 10, 13, 15। देखिए अब इसी क्वेश्चन को क्या है, मैं आपको डिस्क्रीट सीरीज से भी करके दिखाता हूं। मैंने क्या करा, जो हमें डाटा दिया गया उसको डिस्क्रीट सीरीज में कन्वर्ट कर लिया। मार्क्स है 10, 10 कितनी बार है, 3 बार, तो 3 डंडे खींच लिए। 11 कितनी बार है, 2 बार, तो 2 डंडे खींच लिए। 12 कितनी बार है, 2 बार, तो 2 डंडे खींच लिए। 13 कितनी बार है, 3 बार, तो 3 डंडे खींच लिए। 14 कितनी बार है, 2 बार, तो 2 डंडे खींच लिए। 15 कितनी बार है, ते-, 3 बार, तो 3 डंडे खींच लिए। हमने फ्रिक्वेंसी लिख ली 3 2 2 3 2 3, टोटल करा तो आ गया 15। अब हमने देखा हमारी 3 फ्रिक्वेंसी जो है वो रिपीट हो रही है, हो रही है ना जी, 3 3 3। अब हम क्या करें, तो करना कुछ नहीं है, हमारे जो Mode है वो भी 3 निकल के आएंगे और हमारे Mode क्या निकल के आएंगे, 10, 13 एंड 15। उम्मीद है आपको ये सभी क्वेश्चन समझ आ गए होंगे। मेरे साथ ऐसे ही जुड़े रहिए, मैं आगे भी आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहूंगा। Thank you for watching.